तो शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। हालांकि चैनल पर Copyright आए हैं पर वो क्लेम है ना कि Copyright स्ट्राइक, तो चैनल तो बंद नहीं होगा पर जो भी मतलब पैसे आने थे वो शायद रुक जाएंगे। खैर छोड़ते हैं, जो बीत गई वो बात गई और आगे बढ़ते हैं। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जियान फाइनली एक स्टोन रूम में इस समय कल्टीवेट कर रहा होता है और उधर यिंगिंग के चुतियापे के कारण काइलिन भी फंस गई रहती है और इनको मतलब king xuanling वगैरह ने घेर लिया रहता है। अब आगे जियान इधर फिलहाल अपना जो जू शेंग डान रहता है उसको रिफाइन कर रहा होता है। इधर सीन शिफ्ट होता है और फेंगजियान पवेलियन के मीटिंग रूम में दिखाया जाता है। यहाँ पर पहले से ही एंशिएंट डेसोलेट पैलेस वाले, स्वॉर्ड सेक्ट वाले आकर रहते हैं। इनके बेसिकली क्लैन लीडर आए रहते हैं। ये लोग देखते हैं कि अंकल फेंटियान नहीं है, ये बोलते हैं फेंटियान कहाँ पर है, तो एल्डर झूलाओ बताते कि वो किसी काम से बाहर गए थे। इन सभी को पता रहता है कि xuanling royal family evil clan के साथ डील कर रहा है। तो यहाँ पर puppet sect mansion, poison sect से लेकर सभी लोग मौजूद थे। यहाँ पर फिलहाल सात ही सेक्ट आए रहते हैं, puppet mansion, ancient desolate hall, sword sect, pill valley, purgatory hall, Wanhua pavilion और पॉइजन सेक्ट। बाकी शायद xuanling के मतलब खौफ के कारण नहीं आते हैं। पिल वैली के जो मास्टर थे उनका स्ट्रेंथ तो वन स्टार डाउजियांग लेवल के मिडल स्टेज में था, पर वहीं दूसरी तरफ एल्कमी लेवल में वो फोर्थ ग्रेड के Alchemist होते हैं, यानी कि इमॉर्टल लेवल के Alchemist भी। हालांकि लोग डिसाइड करते हैं इनके आठों क्लैन मिलकर के अब xuanling रॉयल फैमिली से फाइट करेंगे, पर फिर भी यहाँ पर बहुत से जो सेक्ट थे उनको डर था क्योंकि वो लोग एविल क्लैन के साथ थे तो उनकी ऑरा भी इस समय कहीं ज्यादा थी। तभी झूलाओ बताते हैं कि इनके जो मास्टर है फेंटियान वो टू स्टार डाउजियान पर पहुंच चुके हैं। ये फील कर ये लोग थोड़ा रिलैक्स फील करते हैं और ये लोग डिसाइड करते हैं कि पांच दिन बाद ये xuanling रॉयल फैमिली से बैटल करेंगे। अब पॉइजन सेक्ट की जो मास्टर थी वो जाने लगती है और झूलाओ से कहती है जब फेंटियान वापस आए तो मुझे जल्दी से बता देना। इधर xuanling फैमिली के जो बाकी लोग थे नॉर्मल लोग, इन्हें भी पता चल गया था कि king xuanling वगैरह एविल क्लैन के साथ डील कर रहे हैं, तो इनका क्या अंत होगा, ये लोग भी थोड़ा डर रहे थे। इधर एक स्पाई आता है और king xuanling को बताता है कि ऐसा ऐसा न्यूज है कि बाकी जो सेक्ट वाले हैं हम पर यानी अटैक करने वाले हैं। king xuanling को ये सब पहले से ही पता था तो ये ज्यादा पैनिक नहीं करता है। अब इस दौरान ये अपने स्पाई को ऑर्डर देता है कि जो भी इसके मतलब सहायक लोग हैं उनको गैदर किया जाए। अब इस दौरान king xuanling के यहाँ से ये स्पाई चला जाता है। king xuanling आवाज लगाता है, यहाँ पर तुरंत ही दो फिगर्स जुआन कांग और यांची आ जाते हैं। जुआन कांग इनसे तुरंत ही कहता है वैसे तो मैंने टेन कलर्स का स्वॉलोइंग पाइथन को सप्रेस कर दिया पर उसका स्ट्रेंथ अभी भी काफी ज्यादा है और वो होली फ्लेम भी इस समय हालांकि वो शांत है पर कह नहीं सकते। और इन दोनों को इन लोगों ने xuanling माउंटेन में छिपा कर रखा था। तो बेसिकली उस फाइट में king xuanling ने काइलिन को और यिंगिंग को बंदी बना लिया था। अब ये मत बोलना कि मैं ये स्टोरी स्किप कर रहा हूँ, ऐसे ही ये लिखा है तो मैं क्या ही कर सकता हूँ। अब xuanling स्माइल करता है और यांची से पूछता है कि मेरा एक और काम कर दो। यांची कहता है माई किंग जल्दी से बोलिए। ये यांची को आदेश देते कि जितने भी घोरफिंड बचे हुए हैं अंडरग्राउंड पैलेस में उन सभी को xuanling माउंटेन पर भेज दो और वहां पर उन्हें सील कर दो ताकि किसी को पता ही नहीं चले। xuanling के पास एक सोल बॉल रहता है जिससे ये शायद अपने क्लैन के किसी भी बंदे को कंट्रोल कर सकता था और ये उस घोरफिंड के पावर के कारण ही हुआ रहता है। xuanling हंसता है कि वो घोरफिंड इसको कंट्रोल करना चाहता था पर ये घोरफिंड इसी के हाथों मारा गया। और वेंजी बताता है कि सोल क्लैन वालों ने भी कुछ इमॉर्टल लेवल के फाइटर्स भेजे हैं और वेंजी उनका लोकेशन बनाता है। तुरंत ही जुआन लिंग जुआन कांग को वहां पर जाने को कहता है और ये तुरंत ही आदेश देता है कि सोल क्लैन का और सोलोमन क्लैन का कोई भी नहीं बचना चाहिए। इधर जियान अपने सीक्रेट रूम में रहता है और इसने एक पिल बना लेता है जिसको जो, जो कि ड्रैगन आई साइज पिल होता है। और जियान ने फाइनली जू शेंगटान को सक्सेसफुली रिफाइन कर लिया था। अब इसके पास सभी चीज थी जिससे कि ये होली फ्लेम को डेवोर कर सकता था। अब एक ही रास्ता था, अगर ये ब्लड डेमन का जो वो घोरफिंड है उसको मार देगा कंप्लीटली तो ये फिर फाइनली इस घोस्टली फ्लेम को भी डेवोर कर सकता है। जियान जैसे ही बाहर निकलता है, यहाँ पर एक स्नेक पहले से खड़ा रहता है और ये जियान को बोलता है लिटिल ब्रदर आप बाहर आ गए। और जियान को बस इसकी आवाज सुनाई देती है। जियान समझ जाता है ये बंदा काफी ज्यादा पावरफुल है, ये कोई और नहीं बल्कि स्नेक किंग होते हैं। बाहरी दुनिया में जियान को तीन ही दिन हुए रहते हैं और अंदर की दुनिया में शायद एक आध महीने हो गए रहे होंगे। स्नेक किंग बोलता है आपसे मिलने कोई आया हुआ है। जियान देखता है यहाँ पर मुजूजी आए रहते हैं। ये जियान से बताते हैं मैं दो कारणों से आया हूँ, एक तो पवेलियन मास्टर फेंटियन और दूसरा तुम्हारे लिए। इनको लोग रोक रहे थे पर जियान इनको बोलता है इन्हें आने दीजिए। यहाँ पर जियान फील करता है शेफू थोड़ा घबराए हुए थे। जियान बोलता है क्या गड़बड़ है। एल्डर झूलाओ बताते हैं मुजुजी को इन्होंने बताया रहता है मतलब कि जुआनलिंग रॉयल फैमिली बेसिकली दुनिया को दिखा रहा है कि ये लोग एविल क्लैन को मारने वाले हैं। जो घोरफिन को इन्होंने उस पहाड़ पर भेजा है ना, उनको ये मार के दुनिया को दिखाएंगे कि हम लोग अच्छे आदमी हैं। जियान समझ जाता है इसके पीछे भी इनका कोई चाल होगा। शेफू भी समझ जाते हैं कि वहां पर जाना गड़बड़ होगा। मुजुजी बताते हैं कि इनके साथ आठ मतलब टोटल आठ क्लैन है जो फाइट करेंगे। तभी शेफू कहते हैं नहीं, मेरे हिसाब से पवेलियन वानहुआ पवेलियन और पॉइजन सेक्ट ही है जो रिलायबल है, बाकी तो कभी भी धोखा दे सकते हैं। शेफू कहते हैं यहाँ पर हमारा मेड्यूसा क्लैन भी आ जाएगा तुम्हारे साथ, मतलब हम चार लोग। और याद रखना मुजुजी, इसके अलावा कोई तुम्हारा सही दोस्त नहीं है। आखिरी टाइम में सब लोग भाग खड़े होंगे, बस हम चार ही टीम की टीम खड़ी रहेगी। मुजुजी इनकी बात को समझ जाते हैं। अब दो दिन बाद ये बैटल होने वाला था और ये मुजुजी को यहाँ से भेज देते हैं। ये जा रहे होते तभी जियान कहता है मैं भी आपके साथ चलूंगा क्योंकि मैंने कई सारे अपने सीनियर ब्रदर को गुड बाय नहीं बोला है। अब जियान और अंकल मुजुजी जाने लगते हैं, पीछे से अंकल लॉन्ग और लिटिल भी फॉलो कर रहे थे। इधर मेडुसा क्लैन में भी डिस्कशन शुरू हो गया था कि कौन कैसे फाइट करेगा और सबको अंकल शेफू बता रहे थे। तभी मुजुजी तुरंत ही इधर जियान से पूछते हैं यिंगिंग कहाँ पर है। लिटिल ही बताता कि मैंने उसका पीछा किया पर वो फाइनली भाग गई। जियान कहता है ठीक है, उसे थोड़ी देर शांत रहने दो, फिर वो खुद ही समझ जाएगी। इसके बाद ये लोग तुरंत ही फेंगजियान पवेलियन की तरफ मूव करने लगते हैं। इधर जियान को काफी दूर से जब सभी लोग देखते हैं कि ये अपना रूलर लेकर आ रहा है, हैवी रूलर, ये लोग समझ जाते हैं ये जियान ही है। यहाँ पर लिटिल विच से लेकर सभी लोग जियान के वेलकम के लिए खड़े रहते हैं। तभी मू फेंग यहाँ पर सामने आ जाता है। जियान तुरंत ही अंकल लॉन्ग को बताते कि ये मेरा स्वर्ण ब्रदर है और जियान बताते अंकल लॉन्ग इसके एल्डेस्ट ब्रदर है। इधर मुजुजी अंकल का भी स्ट्रेंथ अब नाइन स्टार डाउडी पर पहुंच चुका रहता है। इधर ये लोग मूव कर रहे थे तभी वुल्फ लीजन का यानी जुआनलिंग रॉयल फैमिली वाला एक बंदा आ जाता है। जियान इसको देखता है और काफी गुस्से में रहता है और ये कहता है कि हमारे किंग जुआनलिंग ने जितने एविल लोग हैं सबको पकड़ लिए हैं पर ये अकेले खत्म नहीं कर सकते हैं, तो दो दिन बाद इन्होंने बुलाया है सभी को ताकि आप लोग इनकी हेल्प कर सके इन एविल लोगों को मारने में। जियान समझ जाती है ये लौंडा कितना हरामी है, मतलब किंग जुआनलिंग। और बेसिकली यहाँ पर ये जो वुल्फ लीजन का बंदा आया था इन्होंने एक इन्विटेशन दिया था इन लोगों को। उसके बाद ये बंदा बाकी सभी क्लैन की तरफ जाने लगता है उनको भी इन्विटेशन देने के लिए। अब यहाँ पर अचानक से एल्डर झूलाओ प्रकट होते हैं। जियान इनको देखता है और कहता है आपका स्ट्रेंथ। झूलाओ हंसने लगते हैं। जियान समझ जाता है ये डाउजियान लेवल पर पहुंच चुके हैं। अब जियान पूछता है कि फेंटियान अंकल कहाँ पर है। इधर शिन शिफ्ट होता है और वान हुआ पवेलियन की पवेलियन मास्टर को दिखाया जाता है और ये मतलब सुंदर सा वायलिन बजा रही थी और इनको भी वही बंदा आकर के मतलब इन्विटेशन देता है। इधर ये लोग बात कर रही थी मतलब हुआक्सिन और पवेलियन मास्टर मतलब और उनकी जो चेला थी हुआ यून, काफी टाइम होगा, यूरू अभी ये लड़की आई क्यों नहीं? इनको मालूम था कि अगर यूरू पूरी तरह से इनहेरिटेंस हासिल कर ली तो वो आराम से डाउजियन लेवल पर पहुंच जाएगी। इनको भी पता रहता है कि अब इनको भी दो दिन बाद वहीं पर जाना है, जुआनलिंग रॉयल फैमिली। बाकी करके मतलब धीरे धीरे सभी क्लैनों को इन्विटेशन मिल जाता है। पपेट मेंशन से लेकर पिल वैली सभी जगह इस बंदे ने यानी वुल्फ लीजन का जो बंदा रहता है सबको इन्विटेशन दे दिया रहता है। इधर एस्ट्रोलॉजी वैली को दिखाया जाता है, ये प्रेडिक्ट करते हैं कि नौ तारे एक साथ गिरने वाले हैं और ये कहते हैं जियान ये सब तुम्हारे ऊपर डिपेंड करेगा। पर एक बंदा जो सेवन स्टार डाउडी के मिडिल स्टेज में है वो इस बैटल को कैसे बदलेगा, ये भी समय अचंभित थे। पॉइजन सेक्ट पर दिखाया जाता है, मतलब सीन शिफ्ट करके ये लोग बता रहे थे कि मतलब पास्ट में एक बंदा मिस्टीरियस आया था कुछ दिन पहले ही, और मतलब वो इतना ज्यादा पावरफुल था कि पॉइजन सेक्ट की जो डेप्यूटी लीडर थी उससे फाइट की थी और वो काफी ज्यादा इंजर्ड हो गई थी। उस समय पॉइजन सेक्ट मास्टर वहां पर थी नहीं, यानी बिंगजुई। ये जब आती थी इन्हें पता चलता है तो ये काफी ज्यादा गुस्से में थी। वुडू बताती कि वो बंदा जो भी था हमारे लिए नहीं आया था, वो बेसिकली फॉरबिडन एरिया में एंटर कर गया था। जो फॉरबिडन लैंड था पॉइजन सेक्ट का ये काफी ज्यादा मिस्टीरियस था और वहां पर एक स्पेशल पावर था और सभी मतलब पॉइजन सेक्ट के बंदे जो, जो भी उनको कल्टीवेट करना रहता था तो उसी एरिया में जाते थे। इनके पास एक पावरफुल टेक्निक होती है सोल कंट्रोलिंग गाइड, पर ये इन्हें भी समझ में नहीं आ रहा होता है, पर ये किसी भी मतलब दूसरे बुरे लोगों के हाथ में इसको नहीं पड़ने देना चाहती थी। पॉइजन सेक्ट मास्टर इस फॉरबिडन एरिया में जाती है और फील करती है यहाँ पर एक अनफैमिलियर ब्रेथ। इनके हाथ में फिलहाल एक जेट बॉटल होता है और यही वो सोल टेक्निक होती है, पर इनको फील होता है मानो इस बॉटल में कुछ तो गड़बड़ी कर दी गई है। इस टेक्निक से मतलब ये कई सारे लोगों के सोल को कंट्रोल कर सकती थी। अब जब ये इसको अपने पॉइजन पावर से फील करती है तो इसमें कोई फ्लक्चुएशन नहीं होता है, नहीं तो अगर ये ओरिजिनल होता तो इसमें फ्लक्चुएशन होता। इनका चेहरा इस समय पूरी तरह से उतर जाता है। ये समझ जाती है कि सोल कंट्रोल गाइड जो था उसे किसी ने चुरा लिया है। ये जो सोल कंट्रोल गाइड थी मतलब टेम्पोररी रूप में मतलब कुछ समय के लिए डाउजियन लेवल के वॉरियर्स को भी कंट्रोल कर सकती थी। और ये टेक्निक इतना ज्यादा पावरफुल था कि जुआनलिंग रॉयल फैमिली जितना भी दहशत कर सकती थी उससे भी कई गुना ज्यादा। अब इनको लगता है शायद जुआनलिंग रॉयल फैमिली ने इसे चुराया होगा। और इनकी जो डेप्यूटी हेड रहती है वो भी हाफ डाउजियन लेवल की रहती है, पर उसे एक बंदा अगर एक ब्लो में हरा रहा है तो वो वन स्टार डाउजियन को तो नहीं होगा, शायद वो टू स्टार डाउजियन का हो सकता है। और टू स्टार डाउजियन का बंदा तो एक ही है मतलब जुआनलिंग कॉन्टिनेंट में। अब ये डिसाइड करती है फेंटियान से मिलेंगी, नहीं तो काफी गड़बड़ हो सकता है। इधर फेंगजियान पवेलियन के आसपास का जो एरिया रहता है यहाँ पर माउंटेन के पीछे एक ब्लैक फिगर दिखता है और इस रॉक के पीछे जो छिपे होते हैं वो भी इस मैन इन ब्लैक को देखकर हैरान थे। और ये मैन इन ब्लैक तुरंत एक एरोगेंट वॉइस में बोलता है कि फेंटियान छुपो मत, तुम आज मारे जाओगे। बेसिकली जब से वो जो कंपटीशन शुरू हुआ था उस दौरान से ही फेंटियान अंकल जुआनलिंग रॉयल फैमिली के पीछे पड़े हुए थे और इनका जो एविल क्लैन से रिलेशन है इसको ये फाइंड आउट करने में जुआनलिंग रॉयल फैमिली कई बार गए थे। इनको लगा नहीं था कि एक मिस्टीरियस मैन इनकी पीछा करेगा इस दौरान। और ये जो मिस्टीरियस बंदा था इनसे भी कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्गर था। फेंटियान वैसे भी टू स्टार डाउजियन लेवल के स्टार्टिंग स्टेज में थे, पर ये बंदा इनसे भी ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। फेंटियान के हिसाब से ये जुआनलिंग रॉयल फैमिली का बंदा होगा। ये मिस्टीरियस बंदा फेंटियान से कहता है पहले तुम मारे जाओगे, उसके बाद ये जुआनलिंग कॉन्टिनेंट के पूरे लोग तुम्हारे। इतना कहने के बाद इस बंदे के मतलब बॉडी से रेड फ्लेम्स बाहर निकलने लगते हैं और फेंटियान पर अटैक करने लगते हैं। फेंटियान इसे देखते हैं तभी ये समझ जाती है ये तो पावर ऑफ यांची है। ये इस समय काफी ज्यादा सरप्राइज रहते हैं और ये मिस्टीरियस बंदा तुरंत ही कहता है गो टू हेल। फेंटियान जानते थे ये इस बंदे से जीत नहीं पाएंगे, ये काफी तेजी से भागने लगते हैं, पर फेंटियान को ये बंदा भागने नहीं देता है और अपने रेड फ्लेम से तुरंत ही अटैक कर देता है। और ये कोई और नहीं बल्कि वो बंदा जुआन कांग होता है। फेंटियान इसको पहचान जाते हैं, ये एंसेस्टर है जुआनलिंग रॉयल फैमिली का, और इसके डोमेन का नाम रहता है कांग जुआन वुल्फ। इस समय ये यही पावरफुल अटैक यूज कर रहा था और इस फ्लेम डोमेन में मतलब बेसिकली एक वुल्फ प्रकट होता है जो सिल्वर कलर का रहता है। जुआन कांग इस वुल्फ को तुरंत ही आदेश देता है कि इसे मार दो। फेंटियान जान जाते हैं अब ये यहाँ से भाग नहीं पाएंगे और ये भी अपना पावरफुल अटैक करते हैं, पर शायद ये इसको हरा नहीं सकते थे। ये वुल्फ तुरंत ही फेंटियान के चेस्ट पर अटैक करता है और ये काफी ज्यादा इंजर्ड हो जाते हैं। अब फिर से वुल्फ फेंटियान की तरफ बढ़ने लगता है। अब ये वुल्फ आगे बढ़ रहा होता है तभी इसका जो डोमेन रहता है इस बंदे का जुआन कांग का अचानक से कोलैप्स हो जाता है और यहाँ पर पॉइजन सेक्ट की सेक्ट मास्टर आ जाती है। वैसे तो इनका स्ट्रेंथ काफी वीक रहता है, मतलब ये डाउजियन वन स्टार के पीक पर ही रहती है, पर कुछ भी हो जाए इनका प्यार यहाँ पर मर रहा है और ये कैसे छोड़ सकती है। पॉइजन मास्टर इस समय फेंटियान को देखने लगती है, इनका ध्यान ही नहीं जाता कि ये जो बंदा है जुआन कांग इसी के पास वो सोल कंट्रोल मेथड है। पर ये जुआन कांग यहाँ से निकल जाता है और ये फेंटियान को लेकर के फेंगचियान पवेलियन में चली जाती है। इधर किंग जुआनलिंग अपनी आंखें खोलता और काफी ज्यादा खुश था। पॉइजन सेक्ट मास्टर फेंटियान को लेकर जा रही होती है, पर इन्हें बीच में फेंगजियान पवेलियन वाले लोग रोकते हैं, पर ये काफी तेजी से चिल्लाती है गो अवे। सबको अंदर पता चल जाता है झूलाओ से सभी को कि मतलब कोई अंदर एंटर किया है। पर जैसे झूलाओ देखते कि फेंटियान घायल है, इनको भी कुछ समझ में नहीं आता है। झूला पूछते कितने बंदे थे जो मास्टर फेंटियान को घायल कर दिए। पॉइजन मास्टर बताती एक ही। इनके तो अब होश ही उड़ जाते हैं। इनको यहाँ पर मतलब ड्रॉप करने के बाद पॉइजन मास्टर अपने सेक्ट लौट जाती हैं, पर जाते जाते ये कहती हैं कि फेंटियान और हुआक्सिन तुम्हें साथ में होना चाहिए। और इस दौरान के आंसू बह रहे थे और ये यहाँ से चली जाती हैं। अब अगली सुबह होती है और आज ही के दिन मतलब वो बैटल होने वाला था, मतलब घोरफिंड आज डेमन्स को डिस्ट्रॉय करेगा दुनिया की नजर में, सॉरी मतलब जुआन लिंग घोरफिंड को डिस्ट्रॉय करेगा। इधर जियान वगैरह बैठे होते हैं, अंकल लॉन्ग वहां पर फेंगजियान पवेलियन के ऑफिस में गए रहते हैं। अब ये वापस आते हैं, लिटिल इनसे पूछता है क्या बात है। अंकल लॉन्ग कहते हैं क्या तुम जानना चाहते हो, मैं तुम्हें बता दूं कि सोलोमन का जो ब्रांच था और सोल क्लैन का, ये दोनों कंप्लीटली खत्म हो चुका है। और मरने वालों में सोलोमन के दो हाफ इमॉर्टल्स और सोल क्लैन के दो डाउजियन लेवल के वॉरियर, मतलब इमॉर्टल लेवल के, और कई सारे तो मतलब नाइन स्टार डाउरी के, उनकी तो गिनती ही छोड़ दो तुम लोग। जियान पूछता कौन मतलब फाइट कर रहा था इनके जुआनलिंग की तरफ से। ये बताते केवल जुआनलिंग रॉयल फैमिली के ही लोग थे। जियान को समझ में नहीं आता जुआनलिंग वाले इतने ज्यादा पावरफुल कैसे हो गए। पर जियान अभी सोचता है कि इसने तो जो मेन घोरफिंड था उसके भी आधे हिस्से को डिस्ट्रॉय कर दिया, प्लस फोर्थ घोरफिंड और लेफ्ट घोरफिंड को भी इसने डिस्ट्रॉय कर दिया था। और ये बताते कि बाकी जो चार सेक्ट थे आठ में से वो पीछे हट गए हैं। जियान अपने मन में सोचता है कि इसके पास लॉर्ड सोल ईटर का पावर प्लस वो जो इसने ब्लड रिवर बेल पाया था, शायद ये इससे मिल करके डाउजियान के लेवल के वॉरियर से भी फाइट कर सके। लॉर्ड सोल ईटर भी जियान की भावनाओं को समझ जाते हैं। इधर एस्ट्रोलॉजी वैली वाले इनको सब पता रहता है कि मतलब सोलोमन क्लैन और सोल क्लैन वाले मारे जा चुके हैं। इधर जियान इस समय आंगन में खड़ा होता है, तभी किंगजिन आती है। किंगजिन को देखकर जियान एक मतलब अलग तरह का स्माइल देता है। किंगजिन बोलती है ऐसे मत हंसो, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, मैं जुआनलिंग कॉन्टिनेंट की नहीं हूँ। और ये कहती है अगर तुम्हारे पास भविष्य में मौका मिले तुम डोयून कॉन्टिनेंट आना, वहां पर मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। चार कॉन्टिनेंट थे, उसमें से डोयून जो था सबसे बड़ा था। तभी लॉर्ड सोल ईटर जियान से कहते हैं पहले तुम्हें घोस्ट वर्ल्ड चलना है और तुम्हें पहले डाउजियान लेवल पर पहुंचना है, तभी डोयून कॉन्टिनेंट जाना, नहीं तो आराम से मारे जाओगे। इधर फेंगजियान पवेलियन में शेफू अंकल वगैरह आगे रहते हैं। झूला पूछते तुम्हें इतनी जल्दीबाजी क्या थी आने की? शेफू बताते हैं कुछ गड़बड़ हो गया है। शेफू तुरंत ही पूछते क्या तुम्हारे मतलब फेंगजियान पवेलियन में कोई लड़की जिसका नाम यिंगिंग था उसके पास होली फ्लेम था? शेफू तुरंत ही कहते हैं वो लड़की पकड़ी जा चुकी है और ये कहते हैं जुआनलिंग ने उसके पकड़ा है। जियान ये तुरंत ही सुनता है और ये भी घबरा जाता है और ये फिलहाल खुद को ब्लेम करने लगता है। पर एल्डर झूलाओ को भी समझ में नहीं आता कि जुआनलिंग वगैरह तो होली फ्लेम खा ही नहीं सकते हैं फिलहाल अभी तक। यहीं पर नहीं रुकते शेफू और बताते हैं कि उसके साथ हमारी क्वीन मेड्यूसा भी कैप्चर हो चुकी है। और शेफू कहते हैं इसका कारण एक ही है, क्योंकि जो मेड्यूसा का जो ब्लड लाइन है वो इतना ज्यादा कोल्ड है कि वो होली फ्लेम को सप्रेस कर सकता है, इससे किंग जुआनलिंग उसे खा सकता है। काइलिन की अरेस्ट हो गई, ये सुनते ही जियान के तो होशो हवास उड़ जाते हैं। जियान तुरंत यहाँ पर शेफू के पास आ जाता है और काफी गुस्से में था। झूलाओ कहते हैं इस मैटर को हम देख लेंगे। जियान तुरंत ही कहता है काइलिन मेरी वाइफ है और यिंगिंग मेरी पार्टनर है, कल ही मैं जाऊंगा जुआनलिंग माउंटेन। बेसिकली मैंने बीच में कह दिया था कि आज ही है वो कंपटीशन, पर वो कल है। और जियान कहता है अगर मैं मर भी जाऊं तो मैं जुआनलिंग को इस बार खून के आंसू रुलाऊंगा। अब अगले दिन सच में होते हैं यहाँ पर धूप वगैरह खिला रहता है। तो यहाँ पर फेंगजन पवेलियन का साथ निभाने पॉइजन सेक्ट, वानवा पवेलियन और मेड्यूसा फैमिली आई रहती है और इनके सभी स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर यहाँ पर होते हैं। तभी पॉइजन सेक्ट की सेक्ट मास्टर कहती है इस बार फेंटियान नहीं आ पाएंगे लीड करने के लिए, तो उनके जगह पर मैं चलूंगी। इस दौरान ये सभी लोगों को समझाती है कि क्या करना है आगे जाकर। इधर किंग जुआनलिंग भी अपने थ्रोन पर बैठा होता है और वेंजी से चारों तरफ की न्यूज वगैरह ले रहा था। अब जहां पर ये माउंटेन पर जहां पर जुआनलिंग ने बुलाया था, इसके मतलब नीचे एकदम झूला वगैरह पहुंच चुके रहते हैं और यहाँ पर कई सारे जुआनलिंग के सैनिक वगैरह खड़े रहते हैं। किंग जुआनलिंग ने तो इवन मेडुसा क्लैन को भी इस बार इनवाइट किया था। ये लोग अब जुआनलिंग माउंटेन के टॉप पर पहुंच चुके थे और यहाँ का जो गार्ड कर रहे थे वो ड्रैगन आर्मी वाले थे और इनके स्वागत के लिए इस समय वेंजी आगे आते हैं और यहाँ पर इन सभी लोगों को बेसिकली वेंजी सीट वगैरह देते हैं बैठने के लिए। यहाँ पर तो मतलब बेसिकली कई लोग तारीफ कर रहे थे किंग जुआनलिंग की कि आप सच में एक भगवान हो, आपने एविल रेस को पकड़ लिया है और इसको खात्मा करने के लिए आप तैयार हो। पॉइजन सेक्ट की मास्टर हैरान थी कि वो किंग जुआनलिंग के स्ट्रेंथ से सी थ्रू नहीं कर पा रही है। पील वैली वाले भी यहाँ पर पहुंच चुके थे, मतलब बाकी सभी क्लैन वाले भी तो पहुंच जाते हैं, पर ये इस लाइफ एंड डेथ बैटल में फेंगजियान पवेलियन का साथ नहीं देने वाले थे। पर आगे में डार्कनेस था, वहां पर तीन स्टोन पिलर्स थे और वहां पर यांची, यिंगिंग और काइलिन मतलब एक के बाद एक दिखाए जाते हैं और इन तीनों को बेसिकली एविल ऑरा ने घेर रखा था। अब फाइनली जब सभी लोग आ जाते हैं, जुआनलिंग जो सेरेमनी ऑर्गेनाइज कर रहा था ये शुरू कर देता है और किंग जुआनलिंग कहता है वैसे भी एविल क्लैन वालों ने हमें काफी परेशान कर रखा है, तो आज सभी को मौका मिलेगा उन्हें मारने का। जुआनलिंग तुरंत ही किंटियान को आदेश देते हैं। यहाँ पर एक कर्टेन था, ये जैसे इसको हटाता है यहाँ पर मतलब काफी ज्यादा एविल ऑरा ब्लैक टाइप की दिखने लगती है सबको और इस ब्लैक ब्लैक गैस के अंदर में कई सारे सिल्वर केस दिखते हैं जिसमें कि एलियन रेस को इसने मतलब जुआनलिंग ने पकड़ के रखा था। झूला ध्यान देते ये सब घोरफिंड के सेवक वगैरह थे, यानी घोरफिंड ही थे। झूला समझ जाते ये वीक घोरफिंड यानी घोरफिंड सैनिक हैं। पर किंग जुआनलिंग कहता है कि मैंने बाकी जो पावरफुल घोरफिंड थे उनको मार दिया है, यहाँ पर बस एक ही घोरफिंड गार्ड था, राइट गार्ड जो बचा हुआ था। और ये किंग जुआनलिंग को कहता है तुम जो कर रहे हो ना वो सही नहीं कर रहे हो। जुआनलिंग सबको आदेश देता है कि सब लोग इन्हें मारे मारे मतलब कृपया। जुआनलिंग के कहने पर एल्डर झूला उसकी तरफ देखते हैं और स्माइल देते हैं और ये तुरंत ही सामने आ जाते हैं और धीरे धीरे जो भी स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स थे इन घोरफिंड के सामने प्रकट हो जाते हैं इनको खत्म करने के लिए। पर ये घोरफिंड भी तैयार थे, ये तुरंत ही अपनी बॉडी को एक्सप्लोड करने जाते हैं। ये देखकर एल्डर झूला का भी चेहरा अगली हो जाता है। ये देखकर किंग जुआनलिंग तुरंत ही ड्रैगन आर्मी से कहते हैं इन्हें रोको। राइट गार्ड जो घोरफिंड था समझ जाता है और किंग जुआनलिंग से कहता है जो जो कर रहे हो ना, हमें जो बलि का बकरा बना रहे हो ना, तुम पछताओगे बाद में। राइट घोरफिंड तुरंत किंग जुआनलिंग पर एक पावरफुल अटैक कर देता है। इधर वो जो अल्टर वाला एरिया रहता है जहां पर यिंगिंग वगैरह रहती है, यिंगिंग अभी अचानक से जागती है। यिंगिंग कहती है ये कहाँ पर है? तभी इसको एक कोल्ड ब्यूटीफुल वॉइस सुनाई देती है कि हम लोग किंग जुआनलिंग के अंदर हैं, मतलब उसके एक अल्टार के अंदर है। तभी इसकी नजर यांची पर जाती है। कालीन तभी से कहती है ये लड़का अभी कंट्रोल में है तो इसको ज्यादा मत छेड़ो। अब यिंगिंग पूछती है कि किंग जुआनलिंग ने हमें अरेस्ट क्यों किया है? काइलिन एक आइसी नजर से इसको बताती कि ब्लड पावर वो मेरा यूज करेगा और होली फ्लेम को डिवोर करेगा। अब यिंगिंग को याद आता है जियान का। इस समय ये काम हो जाती है। ये देख करके काइलिन इससे पूछती कि तुम्हें क्या हुआ, तुम डर नहीं रही हो क्या? यिंगिंग तुरंत ही कहती वो आएगा हमें बचाने। काइलिन को तो वैसे भी पता रहता है, ये भी हाँ में सर हिलाती है। इस समय यिंगिंग काइलिन से माफी मांग रही थी। इस दौरान यिंगिंग कहती है कि जियान काफी लकी है कि तुम्हारे जैसा उसको मतलब एक पत्नी मिली। काइलिन फिर भी कुछ नहीं बोलती है। इधर राइट गार्ड घोरफिन था किंग जुआनलिंग को परेशान कर देता है पूरी तरह से। यह आखिर डील नहीं कर पा रहा तो यहाँ पर स्वॉर्ड सेक्ट के जो सेक्ट मास्टर बाकी सभी पावरफुल लोग यहाँ पर आते हैं, फाइनली इस घोरफिंड का धड़ से सर मतलब धड़ से अलग कर देते हैं। पर घोरफिंड अपने इस मतलब ब्लड पावर का यूज करता है और बाकी घोरफिंड भी और इस फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर देते हैं। पर यह बैटल थोड़ी देर तक चलता है और फाइनली घोरफिंड क्लैन को ये लोग पूरा यहाँ पर खत्म कर देते हैं। झूलाओ थोड़ा नाराज होते हैं क्योंकि ये घोरफिंड से कुछ इन्फॉर्मेशन निकलवाना चाहते थे, पर जुआनलिंग ये मौका ही नहीं देता है। अब ये जब घोरफिंड वगैरह खत्म हो जाते हैं, यहाँ पर जो कई सारे सुपर सेक्ट के लोग आए थे बोलते हैं अब ये मैटर तो खत्म हो चुका है तो हम जा रहे हैं। तभी किंग जुआनलिंग कहता है एक और शो है, आप लोग को वेट करना चाहिए। सभी लोग एक दूसरे का मुंह देखने लगते हैं। तभी किंग जुआनलिंग कहता है ये सब तो खत्म हो गया, पर हमारे और तुम्हारे फेंगजियन पवेलियन और मेडुसा फैमिली के जो बीच का मैटर है आज उससे भी निपटाना है। इसके तुरंत बाद किंग जुआनलिंग अपनी ऑरा को बिखराता है। इसका जो स्ट्रेंथ था वन स्टार डाउजियान के पीक पर था। पपेट पैलेस वाला जो मास्टर था वो काफी खुश था कि उन्होंने जुआनलिंग रॉयल फैमिली के बीच में मतलब अपना दखल अंदाजी नहीं दिया और फेंगजियन पवेलियन से इस मतलब बैटल के लोग राजी नहीं हुए थे और छोड़ दिए थे पहले ही। इस दौरान झूला और जुआनलिंग का थोड़ा बहुत बहस भी चलता है। अब किंग जुआनलिंग कहता है कुछ भी हो जाए तुम्हारे जो चार सेक्ट हैं वो आज जिंदा बचकर नहीं जाएंगे। जुआनलिंग तुरंत ही आदेश देता है ड्रैगन आर्मी को कि शेफू को, झूलाओ को पकड़ लो और बाकी जो पॉइजन सेक्ट की मास्टर है उन्हें मुझ पर छोड़ दो। झूलाओ एक चीज फील करते हैं, वैसे तो किंटियान पहले पास्ट में जुआनलिंग की बात नहीं मानते थे, पर ये जुआनलिंग के कहने पर तुरंत ही कैसे तैयार हो गया, कुछ तो गड़बड़ है। इधर बाकी जो चार सेक्ट वाले थे यानी एंशिएंट डेसोलेट वगैरह, ये अभी पर अभी भी यहीं पर खड़े थे, पर ये लोग सोच रहे थे इन्हें क्या करना चाहिए। ये बोलते हैं जैसा सिचुएशन होगा वैसा हम करेंगे। पिल वैली के जो हेड रहते हैं उनके हिसाब से मतलब जुआनलिंग जीत जाएगा, पर अगर ऐसा हुआ तो इन लोगों की इन लोगों का भी मतलब बाद में मरना तय था। इधर जुआनलिंग माउंटेन के नीचे पर तीन लोग खड़े थे, ये कोई और नहीं बल्कि लॉन्ग यी, लिटिल यी और जियान होते हैं। इस समय जो जुआनलिंग माउंटेन था बेसिकली ब्लैक ऑरा से कवर्ड था और जियान जैसे यहाँ पर होली फ्लेम अपना पावर यूज करता ताकि आगे बढ़ पाए, तभी लॉर्ड सोलिटर कहते हैं ये काफी इंटरेस्टिंग है। बेसिकली ये बंदा जुआनलिंग ब्लड डेमन घोस्ट एनर्जी तो यूज ही कर रहा है, साथ में घोस्ट एनर्जी भी यूज कर रहा है। इधर लिटिल यी और लॉन्ग ही काफी अच्छे से मतलब हंस खुश होकर बात कर रहे थे। तभी जियान एक सीरियस टोन में कहता है अब आगे का बैटल देखना है, कुछ भी हो जाए मैं किसी को जिंदा नहीं छोड़ूंगा और किसी भी हाल में काइलिन और यिंगिंग और मतलब यांची को बचाऊंगा ही। तभी लॉन्गी कहता है कोई और ऑप्शन नहीं है, क्योंकि इनको मालूम था जियान का स्ट्रेंथ अभी भी डाउडी लेवल पर ही और सामने जो बंदे हैं वो डाउजियान लेवल के। लॉन्गी को याद आता कि गोल्डन ड्रैगन किंग ने पहले ही कहा था ये ऐसा दिन आएगा, और फाइनली ये तीनों भी माउंटेन के टॉप पर आ जाते हैं और यहाँ पर मतलब बैटल शुरू भी हो चुका था। जुआनलिंग से फाइट करने के कारण पॉइजन मास्टर इस समय काफी ज्यादा पीछे ढकेल दी जाती है। किंग जुआनलिंग इस समय पॉइजन मास्टर के मजे ले रहा था। अगर ये अपना पॉइजन बॉडी पूरी तरह से यूज कर ली तो इनके अंदर नेगेटिव पॉइजन काफी ज्यादा हो जाएगा इनके हिसाब से, और इसे केवल फेंटियान ही क्योर कर सकता है और फिलहाल वो घायल है। अगर ऐसा ना हुआ तो ये मारी भी जा सकती, इसलिए ये ये वाला पावर फिलहाल तक यूज नहीं कर रही थी। इधर एल्डर झूलाओ आठ लोगों से अकेले फाइट कर रहे थे, मतलब ड्रैगन आर्मी वाले से, और शेफू से किंटियान की फाइट चल रही थी। सॉरी, तो वानहुआ पवेलियन की जो मास्टर थी उनका किंटियान से बैटल चल रहा था। किंटियान जो वन स्टार डाउजियान के अर्ली स्टेज में था, वही वानहुआ पवेलियन मास्टर वन स्टार डाउजियान के लेट स्टेज में थी, फिर भी किंटियान को ये हरा नहीं पा रही थी। अब किंग जुआनलिंग एक चिल्लाता है द पावर ऑफ घोस्ट, और आसमान में जो ब्लैक ऑरा थी यहाँ पर इसके सामने आने लगती है और ये थंडर ऑफ घोस्ट के जैसे दिखने लगती है, और इस थंडर में से चार बीम निकलती है ब्लैक और रेड कलर की, और ये काफी तेजी से पॉइजन मास्टर की तरफ बढ़ने लगती है। तो किंग जुआनलिंग का जो ये ब्लैक और रेड लाइट रहता है अचानक से एल्डर झूलाओ मतलब ये चारों लोगों को घायल कर देता है और ये लोग खून की उल्टी करने लगते हैं। इनको पता नहीं चलता ये किस प्रकार का पावर है। किंग जुआनलिंग स्माइल करते हैं और कहते हैं ये जो पावर है ना ये एविल रिस और साथ में घोस्ट की इसमें मिक्स है। अब पपेट मैंशन के पैलेस मास्टर जब ये सीन देखते हैं तो ये काफी गुस्सा हो जाते हैं जुआनलिंग रॉयल फैमिली पर। तभी किंग जुआनलिंग कहता है तुम्हें क्या लगता है अगर मैंने तुम सभी को इन्वाइट किया तो मतलब मेरे पास उतना सामर्थ्य तो होगा ही कि मैं तुमको इन्वाइट किया हूँ। किंग जुआनलिंग का जो ऑरा रहता है पूरे माउंटेन को फिलहाल कवर कर लिया रहता है। तभी अचानक से यहाँ पर जुआन कांग प्रकट होता है और इसके पास वही जो टेक्निक था सोल वाली वो इसके हाथों में होता है। अब सभी लोग डिसाइड करते हैं ये लोग मिल करके जुआनलिंग को पकड़ेंगे, यानी पिल वाले, एंशिएंट डेसोलेट क्लैन और वगैरह वगैरह। अब जैसे स्वॉर्ड सेक्ट वाले, एंशिएंट डेसोलेट क्लैन वाले, पपेट हॉल वाले और परगेटरी हॉल वाले भी इस बैटल में जब शामिल होते हैं तो किंग जुआनलिंग तुरंत ही अपने सैनिकों से आदेश देता है कि इनको मतलब इनसे निपटो। जुआनलिंग रॉयल फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनका पावर को भी मतलब ये लोग देखकर हैरान थे ये इतना ज्यादा कैसे बढ़ गया। और बेसिकली आठों सुपर सेक्ट को जुआनलिंग रॉयल फैमिली अकेले ही मतलब इस समय प्रेशर मिला दी थी। और इधर शेफू, पॉइजन मास्टर, वानहुआ पवेलियन की मास्टर और झूला पहले से इंजर्ड रहते हैं। अब ये आठों लोग मतलब आठों इमॉर्टल लेवल अगर शेफू को निकाल दिया तो सात इमॉर्टल लेवल के वॉरियर इस समय इस बैटल में भाग ले रहे थे। इन इमॉर्टल्स की मदद से ड्रैगन आर्मी को ये लोग कंप्लीटली हरा देते हैं और ये सातों इमॉर्टल इस समय जुआनलिंग से अब अकेले फाइट करने लगते हैं। ये लोग फाइट कर रहे थे, उधर वो जो ब्लैक और रेड बादल था उसके बीच में जुआन कांग खड़ा था और जो जेड बॉटल थी जो सोल लिक्विड वाली, सोल गाइडिंग लिक्विड वाली, ये अचानक से इसको खोल देता है। इससे मतलब इस बादल में से बरसात होने लगती है। जियान भी जो इस बैटल में आ रहा होता है ये फील करता है ये रेन जो काफी वियर्ड है और ये सबको मना करता है, इसके साथ जो दो बंदे रहते हैं कि इसको मत छूना। और जियान तुरंत ही अंकल लॉन्ग और लिटिल ली को लेकर के अंडरग्राउंड की तरफ निकल जाता है। सात लोग जो जुआन लिंग से फाइट कर रहे थे उनमें से पपेट मैंसन के मास्टर कहते हैं जुआन लिंग अब तुम मरने वाले हो। जुआन लिंग हंसता और कहता है क्या तुमको लगता है सच में, तो तुम ट्राई करके देख सकते हो। पॉइजन मास्टर जब आसमान में से बारिश को देखती है ये समझ जाती है कुछ तो गड़बड़ है, शायद वो सोल लिक्विड। ये सात लोग फाइट करते तभी पीछे से शेफू आते हैं और एल्डर झूलाओ पर अचानक से अटैक करने लगते हैं। झूलाओ को समझ में नहीं आता है क्योंकि अभी जो शेफू ने इन पर अटैक किया था काफी ज्यादा पावरफुल था। झूलाओ कहते हैं शेफू जागो।
शेफू को कुछ समझ में नहीं आता और ये झूला पर लगातार अटैक करते जा रहे थे। शेफू की अगर आंखों को देखा जाए तो इनका आंख भी ब्लड कलर का मतलब हो गया रहता है। इधर पिल वैली की मास्टर भी मतलब एक दूसरे में ही फाइट करने लगते हैं, पर यहाँ पर पांच लोग अभी भी जगह थे, मतलब झूला और पॉइजन मास्टर वगैरह को लेकर के। ये लोग अपने पावरफुल अटैक जुआनलिंग की तरफ लॉन्च कर देते हैं। अगर ये अटैक जुआनलिंग को हिट किया तो ये एक बार में ही मारा जाएगा, पर जुआनलिंग तुरंत ही एक जो क्रिस्टल सोल बॉल था इसके पास ये निकाल लेता है और इसमें मतलब ये पिल वैली के मास्टर और शेफू के पावर को भी थोड़ा बहुत डाल देता है। और अचानक से जो पांचों वॉरियर अभी तक जिंदा थे, मतलब कि अपने होशो हवास में थे, इनका भी चेहरा आंख मतलब ब्लड रेड कलर के हो जाते हैं और इनकी स्पीड भी काफी ज्यादा कम हो जाती है। अगर कोई कंट्रोल में नहीं था तो वो पॉइजन सेक्ट की मास्टर और वानहुआ पवेलियन के मास्टर रहती है। पॉइजन मास्टर बताती है वानहुआ मास्टर को कि ये सोल कंट्रोल गाइड है और ये कहती है जिसका मुझे डर था वही हुआ। वानहुआ मास्टर पूछती क्या इसका कोई उपाय है, पर ये बोलती है मैंने दसों साल से ऊपर लगा दिया पर मेरे पास अभी तक इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। पर ये कहती है कि फेंटियान का मेरी तरफ से तुम ख्याल रखना, मतलब पॉइजन मास्टर कहती है। वानहुआ मास्टर समझ जाती है पॉइजन बॉडी यूज करने जा रही है अपना। जुआनलिंग कहता है अगर तुमने अपना पॉइजन रिलीज कर दिया तो मेरे वजह भी मेरे लिए भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। और ये तुरंत ही अपने जो सोल बॉल क्रिस्टल था उसका और भी ज्यादा पावर बढ़ा देता है। इस सीन को देख के जुआनलिंग रॉयल फैमिली के जो भी बाकी लोग थे तुरंत ही कहते हैं लॉन्ग लीव माई किंग, मतलब जुआनलिंग की बहुत ज्यादा तारीफ करने लगते हैं। अभी आठों सेक्ट के लोग इसके मतलब जो लीडर्स थे इसके प्रिजनर बन चुके थे। देखकर वेंजी भी यहाँ पर प्रकट हो जाता है और किंग किंग जुआनलिंग को मतलब ग्रीट करने लगता है। जुआनलिंग कहता है इन मतलब टॉप लेवल के इमॉर्टल वॉरियर्स की मदद से जब मैं होली फ्लेम बाद में खा लूंगा तो जुआनलिंग कॉन्टिनेंट का मैं एकमात्र राजा बन जाऊंगा और बाकी भी जो कॉन्टिनेंट है मैं उन सब पर भी अपना शासन फैलाऊंगा। अब ये लोग मतलब होली फ्लेम स्वॉलो करने का तैयारी शुरू कर देते हैं। जुआनलिंग तुरंत ही झूलाओ के सामने आता है और एक पावरफुल अटैक इन पर कर देता है, पर फिर भी झूलाओ कुछ नहीं करते और चुपचाप एक पुतले के समान खड़े रहते हैं। और किंग जुआनलिंग जो भी कहते हैं इस समय झूलाओ इनकी बात चुपचाप सुनते हैं और मानते भी हैं। फिलहाल किंग जुआनलिंग के मतलब इस समय कब्जे में अगर बोला जाए सच में तो दस लगभग दस के आसपास डाउजियान लेवल के वॉरियर रहते हैं। अब जुआनलिंग तुरंत ही उस अल्टर की तरफ जाने लगता है जहां पर यांची वगैरह को इसने बंद करके रखा था और इसके साथ में ये इन दसों वॉरियर्स को मतलब जो आठ सुपर सेक्ट के थे खास करके उनको भी लेकर जाता है। इधर जियान वगैरह इस समय डेप्थ में जा रहे थे अंडरग्राउंड पैलेस के। बेसिकली जो अल्टर का बॉटम था उधर ही जियान जा रहा था, इसे कोई भी गार्ड फिलहाल नहीं कर रहा था। जियान इस समय मतलब एक क्लॉक वाले कपड़े पहने रहते हैं, फिलहाल अंकल लॉन्ग और लिटिल भी सेम पहने रहते हैं, मतलब अपने चेहरे को ढके रहते हैं। इधर यिंगिंग वगैरह को दिखाया जाता है, अचानक से मतलब यिंगिंग फील करती है कि एक स्ट्रॉन्ग हो रहा है इनकी तरफ बढ़ रहा है। यिंगिंग पूछती है कौन है। इस समय यांची एक डीप स्लीप में होते हैं और यिंगिंग कहती है तुम जुआनलिंग रॉयल फैमिली के लोग आज नहीं तो कल मैं तुम्हें जरूर तुमको मारूंगी। यिंगिंग को पता नहीं होता क्योंकि तीनों लोग क्लॉक में रहते हैं। जियान को समझ में नहीं आता कि मतलब काइलिन और यिंगिंग का रिलेशन इतना अच्छा कैसे हो सकता है। जियान सोचता है क्या काइलिन ने इस यिंगिंग को ब्रेन वॉश कर दिया क्या। शुरुआत के दो फिगर को तो ये दोनों भी नहीं पहचान पाती, पर जैसे जियान आता है उसकी ऑरा को फील करके यिंगिंग और काइलिन एक साथ चिल्लाती हैं जियान।
काइलिन और रिंगिंग एक साथ कहती है, जियान तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हें निकल जाना चाहिए। क्योंकि काइलिन को मालूम था कि वो जो जुआन कांग है वो टू स्टार डाउजियान के मिडल स्टेज में है, उससे तो काइलिन भी फाइट नहीं कर पाई थी, तो जियान क्या करेगा। तभी जियान कहता है कुछ भी हो जाए मैं आज तुम दोनों को लेकर यहाँ से जाऊंगा। अब जियान इन दोनों को देखता है, ये लोग मतलब तीनों को कि सही सलामत है, तो ये जो जिस चेन वगैरह से बंधी थी उस पर ये ध्यान देने लगता है। ये जो चेन था मतलब काइलिन के हिसाब से एविल ऑरा वगैरह से बना हुआ था। लॉर्ड सोलिटर भी कहते हैं मेरे पास भी फिलहाल इसका कोई तो ऑप्शन नहीं है। तभी लॉर्ड सोलिटर कहते हैं लगता है यहाँ पर कोई आ रहा है, शांति से बैठ जाओ, मतलब छिप जाओ। जुआन कांग से डील करने के लिए शायद लॉर्ड सोलिटर इससे मतलब जियान से एक वादा किए रहते हैं। वहीं जुआन लिंग से जियान अपने हिसाब से डील करेगा ऐसा ये सोचता है। इसके पास एक मतलब काफी टेरिफाइंग मेथड था, अगर ये कामयाब तो जियान भी जिंदा, नहीं तो जियान का मरना भी शायद पक्का था। और वही होली फ्लेम क्रिस्टल की पावर को मर्ज करना था, जियान का वही लास्ट ऑप्शन था। जियान यहाँ से भागने ही वाला होता है, तभी यहाँ पर वाइब्रेशन ये फील करता है और ये देखता कि जो तीनों पिलर थे जहां पर यांची वगैरह ये मतलब ये लोग बंधे हुए थे, अचानक से थोड़ा ऊपर जाने लगता है। काइलिन जियान की तरफ स्माइल करती है और कहती लगता है जुआन लिंग का प्लान शुरू हो चुका है। जियान पूछता है कौन सा, ये बोलती है होली फ्लेम को डिवोर करने का। जुआन लिंग इस समय एक विकेट स्माइल दे रहा होता, तभी यहाँ पर तीन लोग दिखते हैं और किंग जुआन लिंग को ये बास्टर्ड कहता है। वेंजी घबरा जाता है, कौन है जो मतलब किंग जुआन लिंग को इसे मतलब गाली दे रहा है। जुआन लिंग कहता है मुझे लगा नहीं था कि बच्चे तुम यहाँ पर आओगे और फाइनली तुम मेरे सामने खुद ही आ गए। अब जियान सामने के लोगों को दिखता है, यहाँ पर सौ लोग लगभग रहते हैं जुआन लिंग के साथ, पर इसमें से कुछ इसके अपने भी लोग रहते हैं जिसको बेसिकली जुआन लिंग कंट्रोल कर रहा था। जुआन लिंग के जो पावर के शौक से ही जियान को मतलब एक थोड़ा बहुत खून की उल्टी हो गई रहती है। अब जुआन लिंग कहता है तुम देख लो तुम्हारे ही लोग अगर मैं उनको आदेश दूं तो तुम्हें मारने के लिए दौड़ पड़ेंगे, पर बच्चे मानना पड़ेगा तुम्हारी बॉडी में भी कई सारे सीक्रेट्स हैं, नहीं तो तुम हमारे जुआनलिंग रॉयल फैमिली के इतने सारे लोगों को नहीं मार पाते। अब जियान इतना गुस्सा था कि इसके बॉडी से इस समय ब्लैक घोस्ट एनर्जी बाहर निकलने लगती है। जुआनलिंग भी जब स्ट्रेंथ को फील करता तो ये समझ जाता है इसके पास भी जो घोस्टली ऑरा है, ये जो ऑरा है उससे कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्गर है। जुआनलिंग मैटर की गहराई को समझता है और जियान की तरफ जुआन कांग को भेज देता है। इस समय लॉर्ड सोलिटर एक ब्लैक गैस के फॉर्म में जियान की बॉडी से बाहर आ गए रहते हैं और जुआन कांग इन पर तुरंत ही अटैक कर देता है। इधर जुआन लिंग लिटिली और लॉन्ग ही से फाइट करने के लिए कुछ अपने और वॉरियर्स को बुला लेता है। इनमें से जियान वगैरह के कुछ अपने ही मास्टर यानी पॉइजन मास्टर वगैरह रहती हैं। लॉन्ग ही और लिटिली हैरान थे कि उनके सामने दस इमॉर्टल लेवल के वॉरियर थे। लिटिली ये भी समझ जाता है आज एक रियल डेथ बैटल है। लॉर्ड सोलिटर भी तैयार थे, ये तुरंत ही ब्लड रिवर बेल को निकाल लेते हैं। जुआन लिंग इस चीज को देखकर लालच इसके अंदर भी आ जाता है। जुआन लिंग तुरंत तुरंत ही कुछ ग्रुप के लोगों को कहता है ये बेल मुझे चाहिए किसी भी हाल में, पर लॉर्ड सोलिटर तुरंत ही जो दस डाउजियन लेवल के वॉरियर रहते हैं इन्हें इस बेल में टेम्पोरली बंद कर देते हैं। इस सीन को देख करके लॉन्ग और लिटिली काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। अब इनको बेसिकली नाइन स्टार डाउडी के लोगों से ही फाइट करना था। अब लॉर्ड सोलिटर कहते हैं जियान अब सक्सेस और फेलियर तुम्हारे ऊपर डिपेंड करेगा, और ये इस समय जुआन कांग से फाइट करने लगते हैं। जुआन लिंग किंग भी समझ जाता है कि ये जो ब्लैक गैस है एक पावरफुल वॉरियर है घोस्ट वर्ल्ड के, इवन शायद घोस्ट वर्ल्ड के घोस्ट इमॉर्टल के भी कहीं ऊपर। अब जुआन लिंग किंग जियान से कहता है मैं तुम्हें इतना आसानी से नहीं मरने दूंगा, मैं बेसिकली तुमको टॉर्चर करूंगा। इधर यिंग जियान और मतलब जुआन लिंग के कन्वर्सेशन को सुन रही थी और ये जियान के लिए चिंतित थी क्योंकि जियान का स्ट्रेंथ सेवन स्टार डाउटी और वहीं जुआन लिंग वन स्टार डाउजियान लेवल पर गैप काफी ज्यादा बड़ा है। पर इंगिंग को समझ में नहीं आता जियान क्यों फाइट कर रहा है, क्योंकि इसके हिसाब से जियान इसको हरा नहीं सकता है। तभी इंगिंग को समझ में आना लग, आने लगता है कि जियान लगता है होली फ्लेम के पावर को यूज करेगा, पर इसका जो प्राइस है कहीं ज्यादा है। अब जुआनलिंग तुरंत ही अपने power of life and death और ब्लैक एंड व्हाइट एनर्जी से जियान पर अटैक कर देता है। जियान तुरंत ही seventh layer breaking the sky layer का सातों टेक्निक एक साथ यूज कर देता है। अब जियान के और इसके अटैक टकराते हैं, पर जियान के अटैक को जुआनलिंग का जो power of life and death रहता है कंप्लीटली पेनिट्रेट कर देता है और जियान पर जाकर यह अटैक टकरा जाता है। जियान खून की उल्टी करने लगता है। जियान लिंग हंसता है और जियान से कहता है मैं देखता हूँ तुम कितने बार मेरे अटैक से बच पाते हो। और ये तुरंत ही अपना एक पावरफुल और अटैक जुआन लिंग हैंड जियान की तरफ लॉन्च कर देता है। इसका जो हैंड था मतलब ब्लड रेड ऑरा से भरा हुआ था। जियान भी नहीं रुकता, ये फेरी मून के attack first finger, second finger, third finger एक साथ यूज करता है। और इस बार फिर से जियान खून की उल्टी करता है, पर यह फील करता है जुआनलिंग की बॉडी में ब्लड डेमन का स्मेल है। जियान के पास इसका ट्रम्प कार्ड रहता है होली फ्लेम क्रिस्टल का, पर घोस्टली फ्लेम के मतलब होली पावर को यूज करने के लिए जियान को पहले घोरफिंड को मारना पड़ेगा, जो शायद आधा बचा हुआ और कहां पर छिपा हुआ है जियान को भी नहीं पता था। जियान अपने हिसाब से कैलकुलेट करता है और इसके हिसाब से जुआनलिंग का जो स्ट्रेंथ बढ़ा है शायद उस घोरफिंड के आधे पावर को खा के होगा। जियान के हिसाब से ये लास्ट टाइम होली फ्लेम के पावर को फ्यूज नहीं कर पाया, तो ये सोचता है शायद ये अगर अपने हेवनली फ्लेम को बाहर निकाल दे तो शायद ये इस मतलब होली पावर के फ्लेम को फ्यूज कर सकता है। इधर जुआनलिंग एक बार फिर से एक और पावरफुल अटैक यूज कर देता, पर जियान के मन में एक और ही डेडली ख्याल चल रहा था। इसके मन में तेईसों प्रकार के हेवनली फ्लेम को डेटोनेट करने का इरादा आता है। इसके बाद शायद होली फ्लेम के जो पावर होंगे एक दूसरे से कंबाइंड हो सकते हैं, यानी कि होली फ्लेम क्रिस्टल का पावर। पर ये एक बहुत बड़ा जुआ है। पर जियान जब तीसों प्रकार के फ्लेम को निकाल देगा तो इसके बॉडी में स्ट्रेंज फायर बचेगा ही नहीं। अब जियान अपने मन में सोचता है टाउशे गॉड मुझे आशीर्वाद दो। काइलिन समझ जाती है जियान क्या करना चाहता है। ये जियान को मना करती है, पर जियान कहता है क्या कोई और तरीका है। जियान कहता है मैं नहीं देख सकता कि मेरे सामने मेरे अपने लोग मतलब मरे। अब जियान तुरंत ही अपना फ्लेमिंग मंत्र एक्टिवेट कर देता है और तुरंत ही अपने holy flame square sorry heavenly flame square को सम्मन करता है, जो कि स्क्वायर के साइज का था और हंड्रेड मीटर बड़ा था। इसे देखकर जुआनलिंग भी एक बार एक बार को सकपका जाता है। अब तुरंत ही अलग अलग फ्लेम हेवनली फ्लेम के रैंकिंग के हिसाब से तेईसवां बाईसवां ऐसे करके दूसरा निहिलिटी डिवोरिंग फ्लेम सभी अपनी जगह पर आने लगते हैं और इस फ्लेम स्क्वायर पर एक दूसरे को मतलब सपोर्ट करने लगते हैं। और जियान ने जो स्ट्रेंज फायर जो लॉन्ग ही के उस यिन ऑफ फॉरेस्ट एब्जॉर्ब किया था वो भी पावर को ये सम्मान करता है। जुआनलिंग कहता है जियान से तुम कुछ भी कर लो, आज तुम्हारा मरना पक्का है। जियान कहता है कुछ भी हो आज मैं मैं भी तुम्हें एक बहुत बड़ा गिफ्ट दूंगा। जियान तुरंत ही सभी हेवनली फ्लेम को ब्लास्ट करने को कहता है। ये देखकर लिटिल भी हैरान था, इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि अगर तेईसों प्रकार के फ्लेम को जियान ब्लास्ट कर देगा, एक्सप्लोड कर देगा, तो इसका जो खामियाजा जियान को भुगतना पड़ेगा ये काफी बड़ा होने वाला था, क्योंकि इसी फायर से तो जियान का लेवल बढ़ा था। पर अंकल लॉन्ग कहते ये लड़का सही कर रहा है, अगर ये हेवनली फ्लेम को अपनी बॉडी से निकाल देगा तो फाइनली होली फ्लेम इसकी बॉडी में मर्ज हो सकती है और ये एक ट्रू वॉरियर बन सकता है। जियान तुरंत ही हेवनली फ्लेम से अपनी बॉडी का कनेक्शन कट कर देता है और ये फ्लेम मतलब अब जियान के बॉडी में इसका कोई कनेक्शन रह ही नहीं जाता है। इसके कारण जियान का जो पावर था अब डाउडी फाइव स्टार पर आ जाता है। जुआनलिंग देखता है इसके सामने कई प्रकार के फ्लेम आ रहे थे और सभी का मतलब एक अलग ही कैरेक्टर रहता है, जिसमें से एक का जैसे आइसी नेचर, दूसरे का काफी ज्यादा भयंकर डेवोरिंग नेचर, जैसे कि निहिलिटी डेवोरिंग फ्लेम। अचानक से इस एरिया में तेईसों फ्लेम एक साथ एक्सप्लोड करते हैं। पर यहाँ पर एक और चीज था, ये जो स्ट्रेंज फ्लेम थी यानी हेवनली फ्लेम, इसका लिटिल ई से भी कनेक्शन था और साथ में जियान की जो बॉडी में वो फ्लेम बिस्ट जन्मा रहता है वो इसी हेवनली फ्लेम से ही जन्मा रहता है। तो देखते हैं आगे इसके साथ क्या होता है। अब ये जो एनहाइलेटिंग पावर था जुआन लिंग की तरफ काफी तेजी से बढ़ रहा होता है। काइलिन जियान को इतना वीक देख के बहुत ज्यादा निराश थी। इधर यांची भी जो इस समय एविल ऑरा के कंट्रोल में था, जियान के इस प्रकार के एक्सप्लोजन के कारण ये भी अपने होशो हवास में वापस आ जाता है। यांची रियलाइज करता है ये कहाँ पर है। तभी यहाँ पर यिंग रो रही थी। यांची इसको कहता है मैं तुम्हें लेकर घर वापस लौट जाऊंगा। यांची जब जियान की तरफ देखता है तो इसको कुछ समझ में नहीं आता है। इधर यिंग यांची को बताती कि आपने पास्ट में क्या गड़बड़ियां की थी। जुआनलिंग जियान से कहता है अगर मेरे पास घोरफिंड का पावर नहीं होता लड़के तो मैं सच में तुम्हारे इस प्रकार के अटैक से मारा जाता। इस समय जुआनलिंग की जो बॉडी थी पूरी तरह से ब्लड रेड ऑरा से कवर्ड थी। इस समय जुआनलिंग का भी जो बॉडी था काफी ज्यादा टैटर्ड था, कपड़े इसके फटे चिथड़े थे और इसके चेस्ट पर एक एविल फिगर को देखा जा सकता था और यही शायद घोरफिंड था। अब जुआनलिंग जियान की तरफ बढ़ने लगता है और कहता है अब तुम्हारा अंत आ चुका है बच्चे। इसको काफी तेजी से जियान की तरफ जाते देख सभी लोग चिंतित थे। अब जियान मतलब जियान तुरंत ही जूनियर कालिन मैं माफी मांगता हूँ, मैं अपना प्रॉमिस ब्रेक कर रहा हूँ, मतलब इसके हिसाब से भी अब ये मरने जा रहा है। कालिन कोशिश करती कि ये इस चेन से ब्रेक थ्रू कर ले पर ये नाकामयाब थी। और जियान कहता अगर मैं वापस जा पाया कभी जिंदगी में, अगर बचा तो मैं जाए जाए उसे जरूर कहूंगा कि मैं एक अच्छा फादर नहीं हूँ और सेम चीज मैं अपने फादर और टीचर यानी मास्टर याओ लाओ से भी कहूंगा, I am sorry. जियान के फोरहेड पर एक मिस्टीरियस रून ब्लड कलर का प्रकट होता है। यिंग समझ जाती जियान खुद को इस बार ब्लो करने जा रहा है, एक्सप्लोड करने जा रहा है। किंग जुआनिंग जियान की तरफ एक पाम अटैक से बढ़ रहा था, वहीं जियान अपने को जैसे ही एक्सप्लोड करने वाला होता है यहाँ का टेम्परेचर काफी तेजी से घटने लगता है और मानो आसमान में एक चंद्रमा फुल मून प्रकट हो गया हो। और यहाँ पर एक आवाज आती है, जियान से यह कहती है क्या तुम मेरा वेट नहीं कर सकते थे, तुम इतने ज्यादा बे मतलब बेकरार क्यों रहते हो। जुआनलिंग भी सकपका जाती है, पूछता है कौन है ये, जो भी थी ये जुआनलिंग से कहती इस लड़के ने मेरी पास्ट में जान बचाई थी, अगर तुम इसे हर्ट करोगे तो तुम भी मारे जाओगे। लिटिल ही समझ जाता है ये कोई और नहीं बल्कि यूरू है। अंकल लॉन्ग भी समझ जाते इसका स्ट्रेंथ इस समय डाउजियान लेवल पर है। जुआनलिंग भी समझ जाता है इस लड़की पर जो ऑरा है फेरी मून का है। इधर लॉर्ड सोलिटर कहते हैं ये जियान सच में कितना बावला लड़का है, एक से एक पर इसकी इसके ऊपर मतलब अपने प्राण न्यौछावर करने को तैयार है, ये तो मुझसे भी ज्यादा बुरा है। मतलब लॉर्ड सोलिटर भी काफी ज्यादा लड़कियों के बीच में लगता है पास्ट में घिरे रहते होंगे। जुआनलिंग हंसता और कहता है आज मैं तुम्हें भी मार देता हूँ। पर जियान एक चीज से अभी काफी ज्यादा दुखी था, इसके आसपास के लोग इससे ज्यादा क्यों स्ट्रॉन्गर है। पर अब ये मन में सोचता है ये होली फ्लेम के पावर को यूज करेगा। जियान तुरंत ही मतलब यूरू से कहता है जुआनलिंग को मत मारो, इसके जो चेस्ट पर वो फैंटम दिख रहा है घोरफिंड का, उसे बस मार दो, क्योंकि अगर ये घोरफिंड मर गया तो जियान होली फ्लेम पावर को यूज कर सकता था। काइलिन फिलहाल खुश थी कि जियान मरा नहीं है। अब जियान कई सारे मेडिसिनल पिल्स को खाने लगता है। इधर लॉर्ड सोलिटर जुआन कांग से लगातार फाइट कर रहे थे और इनके ब्लड रिवर बेल में अभी भी वो टेन इमॉर्टल्स कब्जे में थे। जुआनलिंग के हिसाब से यूरू का स्ट्रेंथ वन स्टार डाउजियान के मिडिल स्टेज में होगा। यूरू जुआनलिंग से ज्यादा बात नहीं करती, ये तुरंत एक powerful attack moon monster moon slash इसकी तरफ लॉन्च कर देती है। जुआनलिंग भी अपना powerful attack blood curl evil force इसकी तरफ फेंक देता है। यूरू के हाथ में जो वेपन होता है तलवार, ये फेरी मून का वेपन था। यूरू के अटैक से मतलब जुआनलिंग का अटैक तो डिजॉल्व हो ही जाता, वो इसी दौरान जुआनलिंग भी काफी पीछे मतलब फेंक दिया जाता है। जुआनलिंग भी डर रहा था फेरी मून के ब्लेड से, पर ये अपने डर को छिपाता है। इस समय यूरू जो रहती है फुल मून से कुछ पावर इकट्ठा करने लगती है। इसके मतलब फोरहेड पर एक मिस्टीरियस रून्स भी इस समय प्रकट हो जाता है और ये अपने फेरी मून ब्लेड से एक और powerful attack silver moon bow इसकी तरफ लॉन्च कर देती है। लॉर्ड सोलिटर इस स्किल को पहचानते थे, ये जानते थे ये फेरी मून का सबसे फेमस स्किल था। जुआनलिंग भी इधर रुकता नहीं है, the blood demon swallows the sky attack launch कर देता है इस अटैक के काउंटर पार्ट में। जुआनलिंग का जो ये ब्लड रेड पावर रहता है इस समय यूरू को कंप्लीटली डिवोर कर जाता है। पर यूरू ने जो अपना अभी दूसरा अटैक यूज किया था यिन यू बो, इसमें ये पूरी तरह से मून के पावर को इकट्ठा करती और डायरेक्टली जुआनलिंग की तरफ फेंक देती। इस दौरान ये इस एविल ऑरा से भी ब्रेक थ्रू कर ली रहती है। ये जो तीर धनुष वाला इसने अभी तलवार मतलब बेसिकली अटैक चलाई थी, ये बहुत ज्यादा पावरफुल था, इसको वन शॉट किल अटैक भी कहा जा सकता है। लिंग अपने आसपास मतलब एक पावरफुल थ्री लेयर बैरियर बना लेता है, पर ये जो तीर था इसके डायरेक्टली बैरियर्स को तोड़ते हुए इसकी तरफ बढ़ने लगता है। पर इस अटैक की यूज करने के बाद यूरू का भी ऑरा काफी ज्यादा वीक हो जाता है। जुआनलिंग का फिलहाल जो आउटर मोस्ट बैरियर था कंप्लीटली टूट चुका था। सेकंड लेयर भी इसका टूट जाता है कुछ ही समय में। जियान और रिंगिंग का नजर अब लास्ट फ्लोर पर था जो कि अभी बचा हुआ था। इस तीर का भी इन दोनों बैरियर को तोड़ने के बाद थोड़ा बहुत ऑरा तो कम ही हो गया रहता है। जुआनलिंग जैसे फील करता है इस तीर का पावर कम हो रहा है, ये हंसता है और कहता है अब तुम लोगों का समय आ गया है। यूरू हार नहीं मानती, ये तुरंत ही ब्राइट मून का पावर इस सिल्वर तीर और भी ज्यादा भेजने लगती है। जुआनलिंग को समझ में नहीं आता, इसका लास्ट बैरियर भी टूटने लगता है और फाइनली जो तीर रहता है जुआनलिंग पर जाकर लग जाता है और यहाँ पर एक पावरफुल एक्सप्लोजन होता है। ये इतना ज्यादा तेज होता है कि जियान वगैरह भी इसे ज्यादा मतलब देरी से ही नोटिस कर पाते हैं। पर जो जुआनलिंग के बॉडी पर जो ब्लड डेमन हो रहा था इस समय कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुका था। अब जियान बेसिकली घोस्टली होली फ्लेम के क्रिस्टल के पावर को यूज कर सकता था। अब यूरू तुरंत ही जियान के पास आती है, ये पूछती क्या तुम ठीक हो। अब जियान जब, जब तक ये कुछ बोलता तुरंत ही काइलिन कहती ये मेरा पति है। ये सुनकर यूरू भी थोड़ा निराश हो जाती है। तभी इधर लॉर्ड सोलिटर पूरे मामले को शांत करते हैं और कहते हैं जियान से वो अभी मरा नहीं है जुआन लिंग किंग। अब जब तक कि लॉर्ड सोलिटर की बात सुनकर जियान वगैरह चौकन्ना होते, एक ह्यूज ब्लैक चेन काफी तेजी से यूरू की तरफ बढ़ने लगता है। जियान देखता है ये तुरंत यूरू को दूर फेंक देता है और इस दौरान जियान इस चेन से हिट हो जाता है। जियान के चेस्ट से खून आ रहा होता है। यूरू, यिंगिंग और काइलिन एक साथ चिल्लाती। इस दौरान यूरू जियान के पास जाती है, इसे हग कर लेती है। इस दौरान ये भी रोने लगती है। इधर जुआन लिंग हंस रहा होता है। लॉर्ड सोलिटर जियान से कहते हैं ये जुआन लिंग बेसिकली घोस्ट की को भी मास्टर कर लिया है, पावर ऑफ एविल को भी मास्टर कर लिया और साथ में लाइफ और डेथ तो इसके पास है ही। अब जब सभी का नजर जाता है तो जो वुल्फ लीजन के डेप्यूटी हेड थे, इनका body basically king Xuanling use किया रहता है इस तीर से बचने के लिए, फिर भी जुआनलिंग घायल हो गया रहता है। अगर ये इनकी बॉडी को यूज नहीं करता तो जुआनलिंग आज पक्का यहाँ पर मारा जाता, पर फिर भी इसका जो घोरफिन का पावर था वो तो अब खत्म हो चुका था। पर इस दौरान यूरू थोड़ा बहुत अपने पावर जो रहता है जियान को थोड़ा बहुत हील करने के लिए देती है। जुआनलिंग के आसपास ब्लड कलर का ऑरा इकट्ठा हो रहा होता है, यूरू अब समझ जाती है। तभी जियान कहता है मुझ पर छोड़ दो। जियान तुरंत ही घोसली फ्लेम का होली क्रिस्टल और साथ में अकीरा फ्लेम के क्रिस्टल को निकालता है। यांची देखकर समझ जाता है ये तो घोसली फ्लेम क्रिस्टल है। जुआनलिंग पे जब जियान के पा-, पास में मतलब दो होली फ्लेम देखता है तो ये भी घबरा जाता है। यिंगिंग और यांची भी हैरान थे, जियान दो प्रकार के होली फ्लेम पावर को सम्मन करके करना क्या चाहता है, क्योंकि दो होली फ्लेम एक साथ आज तक इनके हिसाब से भी एग्जिस्ट नहीं किए रहते हैं। तभी लॉर्ड सोलिटर को याद आता है कि लास्ट टाइम एम्परर टाउशे ने तीन प्रकार के होली फ्लेम पावर को यूज किया था और इन्होंने जब ये थ्री स्टार डाउजियन पर थे तो फोर स्टार डाउजियन पीक के बंदे को एक ही अटैक में मार दिए रहते हैं। पर जियान तुरंत यूरू से कहता है बस मुझे तुम तीन मिनट दे दो। यूरू पूछते क्या तुम्हारी जान को खतरा तो नहीं होगा? जियान कहता है नहीं, ज्यादा कुछ नहीं है। जुआनलिंग भी हैरान था, जियान को ये कहते हैं ये लड़का सच में पागल है, इसके हिसाब से जियान मर जाएगा। जियान एक गैम्बल ही खेला रहता है क्योंकि इसने तेईसों प्रकार के होली फ्लेम को अपनी बॉडी से पूरी तरह से निकाल दिया रहता है। अगर आज ये होली फ्लेम को मर्ज नहीं कर पाए तो इसका जो भविष्य होगा काफी बुरा हो सकता है, और वैसे भी अगर ये नहीं कर पाए तो ये यहाँ पर मारा ही जाएगा। अब जियान अपने फ्लेमिंग मंत्रा को भी एक्टिवेट कर लेता है। इसके कारण से जो दो होली फ्लेम का रिपल्सन पावर था काफी ज्यादा वीक हो जाता है। पर जैसे जैसे जियान इन दोनों होली फ्लेम क्रिस्टल को पास ला रहा था इनका रिपल्सन फिर भी बढ़ते जा रहा था। अब इधर यूरू जुआनलिंग से फाइट करने के लिए बढ़ जाती है। इस समय जो दोनों होली फ्लेम क्रिस्टल रहते हैं दो प्योर मतलब लिक्विड में बदल जाते हैं जियान के हाथों में। अब जियान इन दोनों के होली फ्लेम सीड को बेसिकली मर्ज करना शुरू कर देता है। प्रेशर काफी जियान पर पड़ रहा था पर फिर भी ये इसको फोर्सफुली एंड्योर कर रहा था। अब ये दोनों फ्लेम जो रहते हैं फ्लेम सीड एक दूसरे के काफी करीब पहुंच गए थे, बस इनके बीच की दूरी पांच सेंटीमीटर रह जाती है। जियान अपने एक एक सेल का पावर लगा रहा था, अपने सोल पावर को यूज कर रहा था। इधर जुआन लिंग यूरो से तो फाइट कर रहा था पर इसके ध्यान भी जियान पर ही था, क्योंकि अगर जियान सक्सेसफुल रहा तो इसका भी मतलब काफी बुरा हश्र हो सकता है। अब फाइनली दोनों होली फ्लेम एक दूसरे से कोलाइड करने लगते हैं। जियान के पाम से इस समय काफी ज्यादा खून बह रहा था, पर फाइनली जियान के अथक प्रयास के बाद ये दोनों फ्लेम मर्ज होना शुरू हो जाते हैं। पर इनके बैकलैश से जियान बार बार खून की उल्टी कर रहा था। यिंगिंग कहती है अगर जियान ये ऐसा चलता रहा तो तुम मारे जाओगे, पर जियान इस समय ध्यान नहीं देता। वहीं काइलिन कहती है इस पर भरोसा करो। अब जब ये दोनों होली फ्लेम मर्ज हो जाते हैं थोड़ा बहुत तो इनमें ब्लू और येलो कलर दिखने लगता है। अब जियान इसमें अपना सोल पावर भी कंबाइन करता है, इसमें ये अपना फाइटिंग की भी मिक्स करता है। अब फाइनली इस कंप्लीट पावर के बाद ये जो दोनों फ्लेम रहती है एक दूसरे में मानो डांस करने लगी हूँ, और जियान तुरंत इस अटैक को जुआनलिंग की तरफ फेंक देता है। जहां से भी ये फ्लेम जाती थी वहां पर एक अलग ही साउंड प्रोड्यूस होता था, और जो यहाँ पर इस मतलब माउंटेन पर जो भी घोस्टली एनर्जी थी जियान के इस अटैक के कारण कंप्लीटली नलीफाई हो जाता है। तो गाइस स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं, नहीं तो रात को बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा और मैं भी काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये Video पसंद आएगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करोगे। Thank you, bye, good night.